नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Multimedia Guruji YouTube चैनल पर। मेरा नाम है Sunil Kumar और आज हम बात करने जा रहे हैं 3D Max के Extended Primitives में अवेलेबल लास्ट ऑप्शंस के बारे में। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और ओपन करते हैं 3D Max 2014। दोस्तों लास्ट वीडियो के अंदर हमने Extended Primitives में सी एक्सिट तक अपने ऑप्शंस को चेक कर लिया था कंप्लीटली। तो अब हम जाते हैं रिंग वेव के अंदर। इसे सबसे पहले टॉप पर क्रिएट करेंगे, इसमें पहले रिंग क्रिएट होएगी, then फिर जब हम ड्रैग करेंगे तो वेव्स क्रिएट हो जाएगी। इसमें कंडीशन ये है कि रिंग सिर्फ इनसाइड क्रिएट होएगी, आउटसाइड क्रिएट नहीं कर सकते हैं। तो इसकी प्रॉपर्टीज हम चेक करते हैं। इसमें सबसे पहले आता है रेडियस, जो रिंग के सर्कल को मैनेज करने के काम आता है। नेक्स्ट इसके अंदर आता है radial segment. Radial segment increase करने पर आपको दिखाई देगा कि यहाँ पे 1 2 3 4 5, 5 सेगमेंट्स इसके अंदर ऐड हो चुके हैं। जैसे ही मैंने यहाँ पे रेडियल सेगमेंट इंक्लूड करा, ये सेगमेंट अगर आपको प्रोस्पेक्टिव व्यू में नहीं दिखाई दे रहे हैं तो आप टॉप व्यू पे देख सकते हो, कुछ इस टाइप के सेगमेंट ऐड हो चुके हैं। हम जैसे जैसे अमाउंट को चेंज करेंगे इसमें सेगमेंट इंक्रीज और डिक्रीज होंगे, जो कि हमारी कस्टमाइजेशन में हेल्प करेंगे। Then इसके बाद नेक्स्ट इसके अंदर आता है रिंग विड्थ। विड्थ को आप मैनेज कर सकते हो, जिसमें वेव का साइज हमारा मैनेज होएगा। Then इसके अलावा आता है साइड्स, जो कि बाय डिफॉल्ट 200 होते हैं। इसे अगर हम मिनिमाइज करें तो मिनिमम 3 सेगमेंट्स इसके अंदर शो करेंगे। साइड्स को हम 200 या फिर 200 से ज्यादा भी कर सकते हैं, ये हमारी डिजाइनिंग पर डिपेंड करता है। लेकिन बस ये है कि आपकी जो फाइल है वो हैवी नहीं होनी चाहिए। अगर हम इसके यूजेस की बात करें तो ये वैसे लुक वाइज तो एक जेलीफिश टाइप का लग रहा है, लेकिन जैसा इसका नाम है रिंग वेव, मोस्टली क्या है कि जब हम टापू वगैरह क्रिएट करते हैं तो उसके साइड्स में जो वेव्स क्रिएट होती है और एनिमेट होती है, वो एनिमेशन हम इस रिंग वेव के जरिए बहुत ही इजीली बना सकते हैं, क्योंकि ये एक एनिमेटेड ऑब्जेक्ट है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं, नीचे यहाँ पे प्ले एनिमेशन का बटन है, जैसे हम क्लिक करेंगे तो ये ऑब्जेक्ट एनिमेट होने लग जाता है। तो इसको वापस फर्स्ट फ्रेम के अंदर ले जाते हैं। यहाँ पर साइड्स हमने अपनी मैनेज करी थी जो कि 200 तक बाय डिफॉल्ट थी। इसके बाद इसमें हाइट में चले जाते हैं। हाइट के थ्रू इसमें क्या है कि कुछ और डिफरेंसेस अगर हमने दिखाने हो तो वो भी हम दिखा सकते हैं। ऐसा कुछ हमारा ये ऑब्जेक्ट दिखाई दे रहा है। Then इसके अंदर हाइट सेगमेंट के ऑप्शंस हैं जो कि आगे कस्टमाइजेशन में हेल्प करते हैं। कुछ इस टाइप का ये ऑब्जेक्ट बन जाएगा। Then नीचे इसके अंदर आती है ring wave timing. Ring wave timing यानी कि ये हमारे एनिमेशन से रिलेटेड है। जैसे कि हम यहाँ पे प्ले कर रहे थे तो हमारा ये जो एनिमेशन है 100 तक प्ले हो रहा है, लेकिन अगर मैं यहाँ पर ऑप्शन नो ग्रोथ की जगह पर क्लिक कर देता हूँ ग्रोथ एंड स्टे, तो क्या होगा, इसे प्ले करके देखते हैं।
कुछ इस टाइप का एनिमेशन बन रहा है। ये जीरो से लेकर 60 फ्रेम तक चल रहा है, देन उसके बाद स्टे हो रहा है। अब अगर हम यहाँ पे ग्रोथ एंड स्टे की जगह पर साइकिल ग्रोथ पे क्लिक कर देते हैं तो क्या चेंजेस होंगे। यहाँ पे जीरो से लेकर 60 तक एनिमेशन बना, देन 60 के बाद फिर 100 तक एक छोटा सा एनिमेशन और प्ले हुआ था और फिर उसके बाद जीरो से लेकर 60 तक दोबारा कंटिन्यू हो रहा है। यानी कि जो 60 फ्रेम है वो इसका एक लैप है। तो अगर मैं इसे 100 कर दूं, ये मैंने ग्रोथ टाइमिंग इसकी 100 कर दी, तो क्या होगा कि इसका ग्रोथ का जो टाइमिंग है वो थोड़ा और स्लो हो जाएगा और हमारा एनिमेशन 0 से लेकर 100 तक कंप्लीट हो पाएगा। तो यहाँ पे जो टाइमिंग है वो आप अपने शेड्यूल के अकॉर्डिंग कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने इसमें ग्रोथ टाइमिंग 50 कर दी तो ये हमारे 100 फ्रेम्स के अंदर दो बारी स्केल हो जाएगा। एक बारी स्केल हो गया, देन दूसरी बारी स्केल हो गया। तो मोस्टली ऐसी अमाउंट रखनी है जो कि आपके 100 से डिवाइड हो सके, तो आपका एनिमेशन लूपिंग में लगेगा। लेकिन अगर आप अमाउंट ऐसी रखोगे जो कि 100 से डिवाइड नहीं हो पाई तो आपके उसमें जो टाइम ड्यूरेशन है उसमें फिर डिफरेंसेस आ जाएंगे। तो इसको मैनेज करने के लिए हम आगे एनिमेशन के पार्ट के अंदर देखेंगे, लेकिन फिलहाल अभी इसे नो ग्रोथ रखते हैं। अब इसके बाद दो ऑप्शन हमें मिलते हैं, आउटर एज ब्रेकअप और इनर एज ब्रेकअप। जैसे कि आप इसके एनिमेशन में देख रहे हो कि सिर्फ इनसाइड इसके अंदर एनिमेशन क्रिएट हो रहा है। अब हम चाहते हैं कि आउटसाइड जो कि आउटर एज ब्रेकअप है वो अभी ऑन नहीं हुआ हुआ है, अगर हम उसे ऑन कर देते हैं तो इसके अंदर क्या कस्टमाइजेशन हो पाएगी। जैसे कि फर्स्ट इसमें मैंने अमाउंट इंक्रीज करी थोड़ी बहुत, उसके बाद विड्थ फ्लेक्स का इसमें ऑप्शन आ रहा है, इसको भी मैं इंक्रीज करता हूं तो आप देखोगे कि आउटर एरिया के अंदर वेव्स क्रिएट होनी स्टार्ट हो चुकी है। इसके बाद क्रॉल टाइमिंग इसके अंदर दी गई है, इसको भी अगर हम चेंज करते हैं तो इसमें कुछ चेंजेस आपको दिखाई दे रहे होंगे इसके डिफरेंसेस में। और नेक्स्ट इसके अंदर माइनर सर्कल दिए हुए हैं, इसको अगर मैं ऑन करता हूं और अमाउंट को बढ़ाता हूं तो अभी तो कोई ऑप्शन हमें नहीं दिखाई दे रहे, लेकिन अगर हम विड्थ फ्लक्स इसका यूज करते हैं और अमाउंट को इंक्रीज करते हैं तो इसके अंदर और डीपली वेव्स क्रिएट हो रही है। देन नेक्स्ट इसके अंदर आता है क्रॉल टाइम एक और। देन अब जरा हम प्ले करके देखते हैं इस ऑब्जेक्ट को कि कैसा चलता है। कुछ इस टाइप का हमारा ये ऑब्जेक्ट बन चुका है। तो कुल मिला के ये है कि इनर और आउटर के अंदर जो वेव्स का एनिमेशन है वो आप कस्टमाइज कर सकते हो इन दोनों ऑप्शंस के थ्रू। और अगर हम इन दोनों को इकट्ठे एक जैसा ही चलाना चाहते हैं तो मुझे क्या करना पड़ेगा, या ऊपर वाले ऑप्शंस को नीचे वाले ऑप्शंस के साथ इक्वल मैनेज करना पड़ेगा। जैसे कि फर्स्ट मैंने 11 11 इसका मैच कर दिया, दूसरी अमाउंट इसकी 25 है, यहाँ पे भी 25 कर देता हूँ, सेकंड अमाउंट 121 और थर्ड अमाउंट 29, फोर्थ अमाउंट इसमें 10 है और फिफ्थ अमाउंट माइनस ट्वेंटी सेवन। तो अब इसकी जो वेव्स की डिजाइनिंग है वो दोनों साइड सेम हो चुकी है। अगर हम इसकी विड्थ को मैनेज करना चाहे तो यहाँ पर हमें रिंग वेव की विड्थ दिखाई दे रही है, जिसको हम अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग मैनेज कर सकते हैं। देन अब जरा इसका एनिमेशन देखते हैं, कुछ इस टाइप का एनिमेशन चल रहा है। तो काफ़ी यूनिक ऑप्शन है ये, और हमारे 3D Max के अंदर स्टैंडर्ड और एक्सटेंडेड प्रिमिटिव में ये ऑब्जेक्ट एक लौता ऐसा ऑब्जेक्ट है जो कि एनिमेशन के पर्पस के लिए मोस्टली यूज करा जाता है, बट इसके जो यूज करने के चांसेस है वो बहुत कम है, क्योंकि किसी एक पर्टिकुलर पार्ट के लिए ही इसका इस्तेमाल करा जाता है। तो इसको हम डिलीट कर देते हैं। इसके अलावा इसमें और कोई प्रॉपर्टीज हमें देखने को नहीं मिल रही है। अब चलते हैं अपने न्यू ऑब्जेक्ट पे जिसका नाम है हॉर्स। हॉर्स को हम टॉप से क्रिएट करते हैं। सबसे पहले इसमें भी रेडियस बन रही है, देन फिर हाइट क्रिएट हो रही है। अब इसकी अगर हम प्रॉपर्टीज की बात करें तो इसमें फर्स्ट आता है फ्री हॉर्स, जो कि इस टाइप का ऑब्जेक्ट हमारा दिखाई दे रहा है। सेकंड ऑप्शन इसके अंदर हम चेक करते हैं जो कि है बोन टू ऑब्जेक्ट पिवट। इसका इस्तेमाल कैसे करा जा सकता है, इसमें दिया गया है बाइंड ऑब्जेक्ट्स टॉप और ट्रांसलेशन ऑप्शन है, फिर बॉटम है, फिर ट्रांसलेशन ऑप्शन है। तो इसको चेक करते हैं। इसके लिए मुझे दो ऑब्जेक्ट्स की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। स्टैंडर्ड प्रिमिटिव्स में गए और यहाँ पे एक स्पेयर और दूसरा स्पेयर ये मैं क्रिएट कर देता हूँ, जो कि बाइंड करने में हेल्प करेगा। मॉडिफाई के अंदर चले जाते हैं हॉर्स के, और यहाँ पर जो फर्स्ट पिक टॉप ऑब्जेक्ट आ रहा है इसके लिए मैंने फर्स्ट ऑब्जेक्ट सिलेक्ट कर लिया। देन पिक बॉटम ऑब्जेक्ट के लिए सेकंड ऑब्जेक्ट मैंने सिलेक्ट कर लिया और कुछ इस टाइप का ये ऑब्जेक्ट बन चुका है और काफी यूनिक। अगर मैं इसे मूव करके देखूं, यहाँ पे ये फर्स्ट स्पेयर है हमारा, इसे हम मूव कर रहे हैं तो एक तरह से ऐसा लग रहा है कि दोनों रबड़ के साथ जुड़ चुके हैं, एक बोन टाइप का ये ऑप्शन बन चुका है, तभी नाम इसका बोन दिया गया था। तो अब देखते हैं इसके अंदर और क्या क्या कस्टमाइजेशन अवेलेबल है। दोबारा से हॉर्स को हम सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर आती है ट्रांसलेशन। ट्रांसलेशन 100 भी है और इसे लेस हम जीरो भी कर सकते हैं। जीरो में ये ऑब्जेक्ट बिल्कुल ही नीचे लो हो चुका है और ऐसे ही दूसरे ट्रांसलेशन के अंदर अगर हम देखें तो ये भी लो हो चुका है। तो इसकी अमाउंट तो फिलहाल अभी हम बाय डिफॉल्ट 100 ही रहने देते हैं, क्योंकि अभी हमें और भी प्रॉपर्टीज इसकी चेक करनी है। थोड़ा सा दूर कर देता हूँ इसको। तो नीचे चलते हैं, इसके अंदर आ रहा है कॉमन हॉर्स पैरामीटर्स। तो इसमें फर्स्ट सेगमेंट है, सेगमेंट इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं अपनी डिटेलिंग के अकॉर्डिंग, यानी कि इसमें जितने वेव्स वगैरह आप बढ़ाओगे उतने ज्यादा आपको सेगमेंट देने की जरूरत पड़ेगी उसमें डिटेलिंग देने के लिए। नेक्स्ट इसके अंदर आता है स्टार्टर। स्टार्टर अमाउंट देखते हैं 10% दी गई है, कुछ इस टाइप की अमाउंट ये वर्क कर रही है, यानी कि वेव कितनी रखनी है। नेक्स्ट ऐसे ही यहाँ पर एंड की अमाउंट भी है जिसको आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग मैनेज कर सकते हो। देन इसके अंदर 5 सर्कल्स दिए गए हैं, इसको मैं और इंक्लूड कर सकता हूँ। कुछ इस टाइप का ये ऑब्जेक्ट हमारा बन रहा है। इसमें एक दिक्कत आ रही है बीच में ऑब्जेक्ट के अंदर, मैं देखता हूँ इसमें क्या चेंजेस हो सकते हैं। अगर मैं इसे मूव करूँ, ओके, तो यहाँ पे जो इसका बैंड था वो अब थोड़ा सा सॉल्ड आउट हो चुका है। इसके अंदर जो बोन का वर्क है वो मूव, रोटेट और स्केल के थ्रू भी होता है, लेकिन उन टूल्स के बारे में मैंने अभी आपको बताया नहीं है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम उसी टॉपिक पे वर्क करने वाले। तो इसकी प्रॉपर्टीज को और आगे कंटिन्यू करते हुए देखते हैं। स्टार्ट और एंड हमने चेक कर लिया, इसके अंदर साइकिल्स हमने चेक कर लिए हैं। अब डायमीटर देखते हैं, यहाँ पे डायमीटर जो है वो है इनसाइड एरिया के लिए, यानी कि जो इनसाइड ये श्रिंक एरिया बना हुआ है इसकी स्ट्रेंथ आपने कितनी रखनी है वो इस डायमीटर के अंदर आप सेट कर सकते हो। देन इसके बाद आती है स्मूथनेस। साइड्स आपने स्मूथ करने हैं कुछ इस टाइप से, या फिर नन करना चाहते हो, नन के अंदर ओवरऑल जो आपका ऑब्जेक्ट है काफी हार्डली शो करेगा। और नेक्स्ट इसके अंदर सेगमेंट का ऑप्शन है। तो फिलहाल अभी स्मूथिंग को तो हम फुल ऑन ऑन रखते हैं और चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन के अंदर जिसमें आता है राउंडेड हॉस। राउंडेड हॉस के अंदर आपको क्या ऑप्शन मिलेंगे? फर्स्ट तो इसके अंदर मिलेगा डायमीटर आउटर एरिया के लिए। पहले जो डायमीटर मिला था वो मिला था इस इनसाइड एरिया के लिए, लेकिन अब जो डायमीटर है वो आउटसाइड एरिया के लिए है, जो हमारा मेन ये हॉस ऑप्शन बना हुआ है। देन इसके अलावा इसमें आते हैं साइड्स, कितनी ज्यादा डिटेलिंग आपने देनी है अपने इस ऑब्जेक्ट को कंप्लीट डिटेल दिखाने के लिए। देन इसके अलावा अगर मैं इसके अंदर रेक्टेंगुलर हॉस का इस्तेमाल करता हूं तो यह ऑब्जेक्ट कैसा दिखाई दे रहा है, कुछ इस टाइप का। अब इसके अंदर अगर मैं विड्थ मैनेज करना चाहूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ऑब्जेक्ट की विड्थ रेक्टेंगुलर में अलग ही जा रही है, और ऐसे ही डेप्थ इसकी हम मैनेज कर सकते हैं। नेक्स्ट इसके अंदर आता है फिलेट, इसके कॉर्नर राउंडेड करने हो तो, लेकिन उसके लिए पहले फिलेट सेगमेंट की रिक्वायरमेंट पड़ती है। यहाँ पे सेगमेंट इंक्रीज कर दिए और जो इसका फिलेट अमाउंट है उसको थोड़ा मैं लेस कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो कि रेक्टेंगुलर शेप होने के बावजूद इसके जो कॉर्नर है वो काफी डिटेल्ड और चैम्फर्ड हुए हुए हैं। तो ये एक प्लस पॉइंट है हमारे इस ऑब्जेक्ट कस्टमाइजेशन का। अब इसके अंदर और चेक करते हैं नीचे क्या ऑप्शंस थे। फिलेट के बाद आता है रोटेशन। हम अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जैसे रोटेट करना चाहें इसे कर सकते हैं 360 एंगल में से किसी के अंदर भी। ओके, नेक्स्ट इसके अंदर आता है डी सेक्शन हॉस। इसको ऑन करते हैं तो हमारा ये ऑब्जेक्ट डी टाइप के अंदर बन जाएगा, यानी कि एक साइड से तो ये सर्कल होएगा और एक साइड से फ्लैट। तो इसके अंदर क्या क्या कस्टमाइजेशन हो सकती है। फर्स्ट इसके अंदर दिया गया है विड्थ, विड्थ आप इसकी कितनी देना चाहते हो, देन डी शेप की डेप्थ कितनी देना चाहते हो वो इसके अंदर ऑप्शन है। और इसके बाद इसमें राउंड साइड्स, राउंड साइड्स दिए गए हैं, जो कि कर्व एरिया है उसके अंदर कितने साइड्स कितने सेगमेंट्स देने हैं। देन जो फ्लैट एरिया है, जैसे कि यहाँ पे फ्लैट एरिया है, इसमें फिलेट कितना देना है और फिलेट के अंदर सेगमेंट्स कितने देने हैं। तो एक साइड से जो फ्लैट एरिया था कुछ इस टाइप का शो कर रहा है और एक साइड से राउंडेड एरिया कुछ इस टाइप का शो कर रहा है। फिलेट सेगमेंट के अलावा नीचे इसके अंदर रोटेशन ही दी गई है। तो यहाँ पर हमारे इस ऑप्शन की जो प्रॉपर्टीज है वो भी खत्म हो चुकी है, तो इसको भी डिलीट कर देते हैं प्लस स्पेयर के साथ और चलते हैं नेक्स्ट ऑब्जेक्ट के अंदर जिसका नाम है प्रिज्म। सो प्रिज्म को टॉप व्यू पे क्रिएट करेंगे, कुछ ट्रायंगल जैसा ही दिखाई दे रहा है। देन इसके अलावा इसमें जो तीसरा एंगल है वो दोबारा से कस्टमाइज करने का ऑप्शन आ रहा है हमारे क्लिक रिलीज करने के बाद, और जैसे क्लिक छोड़ देंगे और मूव करेंगे टॉप पर तो इसकी हाइट क्रिएट हो जाएगी। इसके अंदर मुझे ज्यादा ऑप्शंस दिखाई नहीं दे रहे हैं। फर्स्ट इसके अंदर आता है side one length, side two length और साइड थ्री लेंथ। टू और थ्री के अंदर मुझे कुछ ज्यादा डिफरेंसेस नहीं दिखाई दिए। अब नेक्स्ट आता है इसके अंदर हाइट, ऑब्जेक्ट की हाइट आप कितनी देना चाहते हो। देन इसके बाद side one segment, then साइड टू सेगमेंट और साइड थ्री सेगमेंट, देन इसके बाद हाइट सेगमेंट। तो सिर्फ यही कस्टमाइजेशन है हमारे इस ऑब्जेक्ट की। तो हमारे एक्सटेंडेड प्रिमिटिव्स भी यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखते हैं हम टूल्स पे काम करेंगे या फिर शॉर्टकट कीज पर। सो आई होप दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करें, और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है सो सब्सक्राइब करें और प्रेस करें साथ में बने बेल आइकन को, ताकि टाइम टू टाइम होने वाले अपडेट आपके पास पहुंचे सबसे पहले। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में।